हलो इस्टुटेंट्स वेलकम तो आर चैनल गेट एंड एसी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रोनिक्स इंटेंग आज का हमारा टॉपिक है प्रैक्टिकल डिफ्रेंसियेटर बाय यूजिंग ऑपरेशनल एंपली फायर दिस वन अप दा वहरी वहरी इंपोर्टेंट टॉपिक और कितने भी डिफ्रेंसियेटर आपने पढ़े हैं राइट मैंने ही पढ़ाया आप लोगों को यह सब की प्रॉब्लम को शॉट आउट करेगा और देखते हैं इसकी क्या-क्या खूबिया हैं तो यह है सर्कीट डाट इस अ प्रैक्टिकल डिफ्रेंसियेटर बाय यूजिग क्या आप मेरे इस एक्सपिरेंस का फाइदा लेना चाहेंगे क्या आप उन लाखो बच्चों की तरह इन सब एक्जाम्स को क्रेक करना चाहेंगे तो चलिये बने रहिए मेरे साथ मेरी बहुत ही सिंपल स्ट्राटिजी है राइट फर टॉप रेंग बेसिक कंसेप्ट कोश्चन्स फ्रॉम स्टेंडर टेक्च्ट बुक भूलने में बड़ा आसान लगता है लेकिन जब हम पढ़ने जाएंगे तो बहुत है डिफिकल्ट हो जाएगा मैं आपको गौइट करूंगा कि इन्हें कैसे पढ़ा जाता है कैसे आप टेक्ट बुक पर सकते हैं कैसे साथ तो चलिए और प्रीविएस येर कॉश्चन्स बहुत सारे कॉश्चन्स अवलेबल हैं उन में से कैसे सलेक्ट किया जाता है मैं आप लोगों को बताऊंगा मैं बताऊंगा कि इन एक्जाम्स में कैसे टॉप किया जाता है राइट तो यह हैं इन्दिया लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म जहां मैं associated हूँ, आपने anthem तो सुनी ही होगी हमारी, नहीं सुनी, आज ही सुनिए, let's crack it, okay, full motivation आ जाएगा, और फिर इस exam की तयारी जोर से किसी, कूरी तयारी के साथ, okay, तो यह है मेरे courses on this platform, network, EDC, analog, digital, control, microwave, microprocessor, इतने subjects को आप YouTube में भी देख सकते हैं, special classes में भी देख सकते हैं, लेकि these are capsule or crash course, अगर आप regular course करना चाहते हैं, for gate and EAC 20, 21 and 22, electronics, electrical and instrumentation, तो आज ही मेरा code use कीजिए, SR10, और मेरे guidance में आईए, और साथ में आप को मिलेगा 10% का discount, courses available हैं for these, fees, मैं आप लोगों को recommend करूँगा minimum 12 months या फिर 24 months, दो reason, पहला fees काफिर is level हो जाएगी, दूसरा, ये national level के exam से class 1 officer बनना है, राइट, बबूल का पेड़ बनना है या tick wood, आपको ध्यान रखना है, अगर tick wood बनना है, तो time तो देना पड़ेगा आप लोगों को, yes, तो दीजिए और practice किजिए, मैं आपको बताऊंगा कैसे इन exams को crack किया जाता है, आप मेरा code use कर सकते हैं, SR10, and the fee will be only 27,000, अगर आप effort अभी नहीं कर पा रहे हैं, तो आप EMI option में जा सकते हैं, all credit cards, SDFC debit card, किसी भी बात के लिए, बे जिज़क मुझे WhatsApp कीजिए, मेरे नंबर पर, ओके, यह है मेरा नंबर, 9-8-999-4-0-0-9-6 अब आपकी screen पे देखिए, यह दिख रहा है, differentiator, passive differentiator, by simple high pass RC circuit, इसके बारे में एक वीडियो है, पूरा देखिए धंसे, that is the differentiator by using operational amplifier, इस पर भी एक वीडियो एवलेबल है, इन दुनों की क्या-क्या limitation है, वहाँ मैंने बहुत अच्छे से बताया है, with the help of Miller's theorem, right, इसे मैंने solve किया है, जरूर देखिए वो इन वीडियोस को, और अब जो तीसरा है, first, second and third, that is the practical differentiator using operational amplifier, यहाँ पर आप देखेंगे difference, यहाँ only C लगा हुआ है, यहाँ एक R है, लेकिन यहाँ आप देखें, C के साथ साथ एक R भी लगा हुआ है, तो extra हमने क्या लगाया है, एक R लगाया है, क्यों लगाया है, पहले तो आप यह समझ लीजिए, क्योंकि इस circuit में जो gain आया था, वो exactly omega equal to infinite पर infinite हो रहा था, किसे भी system के लिए gain infinite नहीं होना चाहिए, तो चली देखते हैं, practical differentiator का क्या gain है, तो यहाँ पर आप अगर gain निकालना चाहेंगे, तो gain होता है V0 upon V, and that is equal to, देखेंगे, यह inverting operational amplifier है, ZF upon ZI, this is the ZI, minus ZF upon ZI, what is the ZF, RF, what is the ZI, RI in a series with CI, तो आप लिखोगे, A is equal to minus RF, this is the RF, upon ZI, RI plus 1 by SCI, RI upon 1 by SCI, numerator और denominator में इस RI से divide कर देजे, minus RF by RI upon 1 plus 1 by SCI, RI, okay, अब S को replace कर दिजे, J omega से, तो आपके पास जो gain आएगा, minus RF by RI upon 1 minus J by omega RI, CI, and that is the standard gain for this circuit, अब, point यहां पर आप ध्यान लीजेगा, इस point पर, अब अगर आप इसका mod निकालते हैं, what is the mod of this gain, तो ध्यान रखेगा, mod of this gain, become, RF upon RI root over 1 plus 1 by omega square RI square CI square, that is the gain of the system, problem क्या थी उसकी, problem थी, जैसे ही आप omega को, जैसे ही आप omega को infinite करेंगे, right, gain infinite हो जाता, लेकिन आप यहां रखे, जैसे ही आप omega को infinity करेंगे, 1 by infinity 0 हो जाएगा, and what is the maximum gain, maximum gain become, RF by RI, no, this is not infinite, that is the finite gain, finite gain, अब direct भी निकाल सकते थे, omega equal to infinity पर, इसका impedance, CI का impedance हो जाएगा, 0, क्योंकि Z is equal to होता है, 1 by omega C, ZC is equal to, omega equal to infinity पर, यह 0 हो जाएगा, short circuit हो जाएगा, minus RF by RI, क्योंकि मैंने निकाला है, minus RF by RI, that is the mod, simple, दूसरा, जैसे जैसे आप omega को, कम करते करते, 1 by RI CI करेंगे, तो यह gain हो जाएगा, RF by RI, divided by root 2, चेक कर सकते आप, जिस frequency पर gain, maximum का, 1 by root 2 हो जाएगा, उसे बोलते हैं, 3 dB cutoff frequency, तीसरा, अगर omega को, आप 0 रख देंगे, तो 1 by 0 इंफिनिटी, और mod हो जाएगा, 0, और अगर मैं इसे, plot करता हूँ, तो यहाँ जान दीजेगा, आप, that is the omega, that is the mod of AI, और यह आपका करवा रहे, and what is the maximum gain, of the system, आप देखेंगे, maximum gain है, RF by RI, और यहाँ, is cutoff frequency पर, that is the omega c, 1 by RICI, यहाँ पर आपका gain हो गया, RF by RI upon root 2, this is nothing but, low pass filter, sorry, sorry, high pass filter, okay, यह है high pass filter, और अब इसकी जो bandwidth है, यहाँ से लेकर, आगे तक, इसकी आपकी bandwidth हो गई, what? infinite, देखेंगे हैं, यहाँ से लेकर, last तक अगर आप जाते हैं, तो इसकी bandwidth हमें क्या मिलेगी, infinity मिलेगी, अब, roll of problem हट गई, उस circuit में problem थी, continuously roll कर रहा था दिन, ऐसा जा रहा था, सीधा, किस circuit की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपने R नहीं लगाया है, इसका जो gain आया था, R upon 1 by SC, that is minus SCR, that is equal to minus J omega RC, तो देखो, यह directly omega पर depend था, जैसे जैसे omega बढ़ते जाता, सीधा straight बढ़ रहा था, और omega equal to infinite पर infinite हो जाता, वो problem इस circuit में sort out हो गई, यह है, उस circuit का case, यह हमारे नए circuit का case, इसमें infinite हो रहा था gain, omega equal to infinity पर gain become infinite, बट यहाँ पर finite है, R by R y, रोल आफ प्रॉब्लम हट गई, साथ में, आपका जो gain infinite हो रहा था, वो भी problem हट गई, gain is the finite, बट अभी नहीं problem आ गई, bandwidth infinite है, bandwidth is what infinite, किसी भी system में अगर bandwidth infinite है ना, तो noise बहुत ज़्यादा आएगा, तो अगले में और हम पढ़ेंगे, more practical differentiator, जहां पर हम एक extra element लगाएंगे, to reduce the bandwidth, और to limit the bandwidth, तो बने रहिए मेरे साथ, अगला वीडियो मैं जल्दी लेकर आऊंगा आँगा आपके लिए, तो यारी जल्दी स्टार्ट कीजिए, extra age लीजिए, मेरा code यूस कर सकते हैं, आप मेरे under guidance में आएंगे, मैं आपको guide करूँगा, इन exams को कैसे निकाला जाता है, इंडिया लेवल के exam में बहुत ही sincerely हमें effort देना होगा, ध्यान रखिए, यह है मेरा code, किसी भी जानकारी के लिए, बे जीज़क मुझे वाट्सप कीजिए, मेरे नमबर पर, 98999-40096, then, thank you for watching, good day and good luck for coming exams, thank you.